नमस्कार, मैं हूं जूली। आप इस वक्त देख रहे हैं the India top Bihar bulletin में आपका स्वागत है। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। RRB NTPC के रिजल्ट को लेकर patna में छात्रों ने किया प्रदर्शन। मंत्री के बेटे पर लगा गोलीबारी का आरोप। पप्पू यादव ने कहा, सरकार डेट फाइनल करे कि आपराधिक घटनाएं कब रुकेंगी। कैप्टन अमरिंदर का आरोप, सिद्धू को मंत्री बनाने के लिए पाकिस्तान से की गई थी लॉबिंग। नीट यूजी काउंसलिंग के लिए रजिस्ट्रेशन का आज आखिरी दिन। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार की दिन भर की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। RRB NTPC के रिजल्ट को लेकर patna में छात्रों ने किया प्रदर्शन। 14 जनवरी 2022 को NTPC का रिजल्ट RRB के द्वारा घोषित किया गया। रिजल्ट आने के बाद से ही छात्रों का कहना था कि रिजल्ट तो सात लाख से अधिक थे, लेकिन ये छात्र नहीं, सिर्फ रोल नंबर थे। अगर कैंडिडेट्स को देखा जाए तो वो सिर्फ दो से ढाई लाख के आसपास हैं। इसके बाद नाराज छात्रों ने रिजल्ट रिवाइज कराने की मांग की। 18 जनवरी को ट्विटर पर ट्रेंड भी कराया गया, लेकिन रेलवे के कान पर जू तक नहीं रहेगा। रेलवे भर्ती बोर्ड की तरफ से स्पष्टीकरण में कहा गया कि हमने सीट से 20 गुना ज्यादा रिजल्ट दिया है। हालांकि रेलवे ने यह भी स्वीकार किया कि एक ही छात्र का रोल नंबर कई बार रिजल्ट में आया है और इसी की वजह से अब छात्र विरोध कर रहे हैं। लगातार रिजल्ट रिवाइज करने की मांग को जब रेलवे ने अनसुना कर दिया तो आज छात्र सड़कों पर उतर आए और जोरदार प्रदर्शन किया। मंत्री के बेटे पर लगा गोलीबारी का आरोप। बिहार सरकार के पर्यटन विभाग के मंत्री नारायण प्रसाद के बेटे बबलू पर हवाई फायरिंग करने का आरोप लगाया गया है। बता दें कि भारतीय जनता पार्टी के नेता और पर्यटन राज्य मंत्री नारायण प्रसाद के बेटे बबलू कुमार और ग्रामीणों के बीच मुफस्सिल थाना इलाके में हरदिया कोयरी टोला में झड़प हो गई। इस घटना का वीडियो भी सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। बताया जा रहा है कि मंत्री के बगीचे में खेल रहे बच्चों की बबलू ने पिटाई कर दी। इस दौरान बगीचे के पास मौजूद कुछ महिलाओं ने बीच बचाव करने की कोशिश की तो मंत्री के बेटे और उसके दोस्तों ने महिलाओं की भी पिटाई कर दी। इसके बाद गुस्साए ग्रामीणों ने मौके पर मंत्री के बेटे को दौड़ाकर पीटना शुरू कर दिया और वहां खड़ी एक स्कॉर्पियो जिस पर मंत्री पर्यटन विभाग लिखा हुआ था उस पर भी हमला किया। इस मामले में पुलिस ने कार्रवाई शुरू कर दी है, जिसके तहत घायल युवक जनार्दन कुमार की मां के बयान पर मंत्री पुत्र बबलू कुमार सहित सात लोगों पर मारपीट करने के केस में एफआईआर दर्ज कराया गया है। नीट यूजी काउंसलिंग के लिए रजिस्ट्रेशन की आज आखिरी तारीख। देश भर के मेडिकल कॉलेजों में दाखिले के लिए सोमवार को कॉलेज का विकल्प भरने और लॉक करने का आखिरी दिन है। छात्र पंजीकरण करने के बाद कॉलेज का विकल्प भरने के बाद उन्हें लॉक भी कर सकते हैं। छात्र रात ग्यारह बजकर पचपन मिनट तक पंजीकरण के साथ साथ फीस का भुगतान भी कर सकते हैं। गौरतलब है कि जिन छात्रों ने सिर्फ पंजीकरण किया है और विकल्प भरा है लेकिन लॉक नहीं किया, ऐसे छात्रों को सीट अलॉट होने में परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। ऐसे में मेडिकल काउंसिल कमेटी की ओर से छात्रों को सलाह है कि पंजीकरण के बाद, आवेदन के बाद, विकल्प को भरने के बाद उसे लॉक जरूर कर लें।
नालंदा शराब कांड में मुख्य अभियुक्त सुनीता समेत सात लोगों की गिरफ्तारी। नालंदा जहरीली शराब कांड में पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है। गौरतलब है कि बिहार शरीफ के सोहसराय थाना क्षेत्र के छोटी पहाड़ी इलाके में बीते 15 जनवरी को हुए जहरीली शराब कांड में तेरह लोगों की मौत हो गई। इस मामले में पुलिस अधीक्षक अशोक मिश्रा के निर्देश पर एसआई टीम गठित की गई। मुख्य अभियुक्त सुनीता मैडम, उसके पुत्र सूरज सहित सात लोगों को गिरफ्तार कर बड़ी सफलता हासिल की गई है। इस घटना में कुल छह मामले दर्ज किए गए थे। इन गिरफ्तार अभियुक्तों में सुनीता देवी उर्फ लमकी उर्फ मैडम, मीना देवी उर्फ बुढ़िया, संटू कुमार, सूरज कुमार, डिम्पल कुमार, सौरभ कुमार, संतोष चौधरी शामिल हैं। जहरीली शराब कांड का सबसे चर्चित नाम सुनीता मैडम है। बारिश से जल्द मिलेगी राहत। मंगलवार से प्रदेश में बादलों का आना जाना लगा रहेगा, लेकिन बारिश की उम्मीद नहीं है। रविवार की सुबह राजधानी समेत मध्य बिहार के अधिकांश जिलों में अच्छी बारिश रिकॉर्ड की गई। बादल छटने के बाद ठंड और बढ़ने की उम्मीद है। ठंड से पूरे जनवरी महीने में राहत मिलने की उम्मीद बेहद कम दिख रही है। रविवार को छपरा राज्य का सबसे ज्यादा ठंडा स्थान रहा, जहां न्यूनतम तापमान 10.3 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। वहीं फारबिसगंज का तापमान सबसे ज्यादा 23.3 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। patna मौसम विज्ञान केंद्र के विज्ञानी संजय कुमार का कहना है कि प्रदेश में पश्चिमी विक्षोभ के कारण बारिश हो रही है। आकाश में बादल छाए हुए हैं। राज्य के मध्य एवं पश्चिमी हिस्से में बारिश हो रही है। सोमवार को भी प्रदेश के मध्य एवं पश्चिमी हिस्से में बारिश हो सकती है। ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने का नियम बदला। बिहार में ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने को लेकर नियम में बदलाव किया गया है। लगातार हो रही सड़क दुर्घटनाओं को देखते हुए परिवहन विभाग ने इन बदलाव को अमल में लाने के लिए निर्देश जारी किए हैं। इसके तहत सबसे अहम नियम यह है कि जिस जिले में लर्निंग लाइसेंस बनाया गया है वहीं से स्थानीय लाइसेंस भी बनेगा। यानी बिहार में अब दूसरे जिले में स्थायी लाइसेंस बनाने का ऑप्शन खत्म कर दिया गया है। इस संबंध में परिवहन विभाग ने सभी जिलों के जिला परिवहन अधिकारी को पत्र लिखकर सॉफ्टवेयर में आवश्यक व्यवस्था करने का आदेश दिया है। लर्निंग ड्राइविंग लाइसेंस जहां बनेगा वहीं स्थायी भी होगा। वाहन चालक दूसरे जिले में जाकर अब स्थायी ड्राइविंग लाइसेंस नहीं बनवा पाएंगे। कम से कम चार सीटों पर एमएलसी चुनाव लड़ेगी वीआईपी। वीआईपी के प्रमुख मुकेश सहनी ने पत्रकारों द्वारा पूछे गए एक सवाल के जवाब में कहा कि हमारी पार्टी का जो जनाधार है उस आधार पर कम से कम चार सीटों पर हम चुनाव लड़ेंगे। वैसे 24 सीटों पर तैयारी है। उन्होंने कहा कि एमएलसी के होने वाले चुनाव की सभी चौबीस सीटों पर हमारी तैयारी है। पंचायत चुनाव में ही हमने पूरे दमखम से अपने लोगों को लगा करके तैयारी पूरी कर ली थी। हालांकि विधान परिषद चुनाव को लेकर भाजपा से हमारी कोई बात नहीं हुई है। अभी हमारा एक ही फोकस है, उत्तर प्रदेश में एक सौ पैंसठ सीटों पर चुनाव लड़ना। उन्होंने कहा कि एनडीए से हमारा गठबंधन 11 विधानसभा सीट और एक एमएलसी पद के लिए हुआ था। एमएलसी छह साल के लिए करार हुआ था, जो अब भी उन पर हमारा बकाया है। तेईस फरवरी तक पंचायत प्रतिनिधियों के खाते में मासिक भत्ते का होगा भुगतान। तेईस फरवरी तक पंचायत प्रतिनिधियों के खाते में मासिक भत्ते का भुगतान कर दिया जाएगा। इसके लिए बिहार सरकार ने बहत्तर करोड़ बत्तीस लाख रुपए जिलों को भेज दिए हैं। पंचायती राज विभाग ने सभी उप विकास आयुक्त, मुख्य कार्यपालक पदाधिकारी और जिला पंचायती राज पदाधिकारियों को तेईस फरवरी तक मासिक भत्ता उपलब्ध कराने का निर्देश दिया है। जिला परिषद अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, प्रखंड प्रमुख, उप प्रमुख, मुखिया, उप मुखिया, सरपंच, उप सरपंच, वार्ड सदस्य, ग्राम कचहरी के पंच, पंचायत समिति के सदस्य व जिला परिषद सदस्यों के अकाउंट में मासिक भत्ते की राशि का ट्रांसफर कर दिया जाएगा। पप्पू यादव ने कहा, सरकार डेट फाइनल करे कि आपराधिक घटनाएं कब रुकेंगी। दो दिन पहले राजधानी में सबसे बड़ी लूट को अंजाम दिया गया। लगभग 35 किलो का सोना लूटकर एसएस ज्वेलर्स से चोर फरार हो गए। इसे लेकर अब बिहार सरकार और प्रशासन की फजीहत शुरू हो गई है। ऐसे में जन अधिकार पार्टी के प्रमुख पप्पू यादव आज ज्वेलरी शॉप के मालिक से मिलने पहुंचे। मुलाकात के बाद उन्होंने पत्रकारों से बातचीत की और कहा कि बिहार में जितनी भी आपराधिक घटनाएं हो रही हैं उसके पीछे नेता जिम्मेदार हैं। अगर बाहुबलियों को टिकट ना दिया जाए तो इस तरीके की घटनाएं नहीं होंगी। साथ ही उन्होंने इसमें पुलिस की सांठगांठ का भी आरोप लगाया। उन्होंने नीतीश कुमार पर हमला करते हुए कहा कि आप डेट फाइनल करें कि कब बिहार में आपराधिक घटनाएं खत्म होंगी और अगर ऐसा नहीं कर सकते तो पंद्रह दिनों के लिए patna हमारे हवाले कर दीजिए, हम सब कुछ ठीक कर देंगे। विशेष राज्य के दर्जे पर भाजपा की दो टूक, कहा मांग पूरी करना संभव नहीं। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर संजय जायसवाल ने कहा कि कानून के तहत और चौदहवें वित्त आयोग की सिफारिश के कारण विशेष राज्य का दर्जा अब संभव नहीं है। देश में विशेष राज्य के दर्जा का प्रावधान ही नहीं रह गया। विशेष राज्य के दर्जे की मांग पर JDU राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह को उन्होंने सुझाव देते हुए कहा कि झारखंड, तेलंगाना, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा समेत कई राज्य इसकी मांग कर रहे हैं। ललन सिंह ऐसे राज्यों के मुख्यमंत्री से संपर्क करें। दरअसल JDU के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह ने ट्वीट कर बिहार के लिए विशेष राज्य के दर्जे की मांग की थी, जिसके जवाब में भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष ने ये सारी बातें कही हैं। आंदोलन पर उतरे सर्राफ कारोबारी। बाकरगंज में 14 करोड़ की डकैती के मामले ने तूल पकड़ लिया है। सर्राफ कारोबारियों ने साफ कर दिया है कि सोमवार तक 14 करोड़ से अधिक के लूटे गए सोना और 14 लाख रुपए कैश को patna पुलिस बरामद नहीं कर सकी तो इसका बड़ा आंदोलन किया जाएगा। पाटलिपुत्र सर्राफ कारोबारी संघ के अध्यक्ष विनोद कुमार ने कहा कि इस कांड के विरोध में हमारी प्लानिंग बड़ी है। अनिश्चित काल तक बिहार में सर्राफ के छोटे बड़े सभी दुकानों को बंद रखने की तैयारी है। इसके लिए सभी जिलों के सर्राफ कारोबारी एसोसिएशन के अध्यक्षों के साथ बात की जाएगी। उनके साथ एक हाई लेवल मीटिंग होगी। बुधवार को इस मसले पर एक बात करके सर्वसम्मति से बड़ा फैसला लिया जाएगा। कैप्टन अमरिंदर का आरोप, सिद्धू को मंत्री बनाने के लिए पाकिस्तान से की गई थी लॉबिंग। पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने पूर्व क्रिकेटर और मौजूदा समय में कांग्रेस नेता नवजोत सिंह सिद्धू पर आरोप लगाया है कि 2017 में जब पार्टी भारी बहुमत से जीती थी तो नवजोत सिंह सिद्धू को मंत्री बनवाने के लिए पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान और उनके करीबियों ने जमकर लॉबिंग की थी।
कैप्टन अमरिंदर के मुताबिक पाकिस्तान में रहते इमरान खान और नवजोत के बहुत करीबी दोस्तों ने उन्हें फ़ोन पर भेजे मैसेज में सिद्धू को मंत्री बनाने के लिए लिखित सिफारिश की थी। उन्होंने कहा कि इस मैसेज को देखकर नवजोत सिंह सिद्धू के पाकिस्तान के प्रति प्रेम और देश की सुरक्षा को लेकर मेरी जो आशंकाएं रही हैं वो और भी मजबूत हो गई। कैप्टन अमरिंदर के इस बयान के बाद अब पंजाब की सियासत में हलचल तेज हो गई है। गणतंत्र दिवस को लेकर जारी हुआ अलर्ट। गणतंत्र दिवस पर नक्सली गतिविधियां बढ़ जाती है, इसकी आशंका भी बढ़ जाती है। लिहाजा पुलिस को रेलवे स्टेशन, बस स्टैंड, प्रमुख बाजार समेत महत्वपूर्ण सरकारी प्रतिष्ठानों की सुरक्षा चाक चौबंद रखने की हिदायत दी गई है। संवेदनशील स्थानों पर गश्त बढ़ाने को भी कहा गया है। इसके अलावा होटल, लॉज और धर्मशालाओं में ठहरने वालों की चेकिंग करने का निर्देश दिया गया है। इसके साथ साथ नक्सल विरोधी अभियान में लगे सुरक्षा बलों को विशेष सतर्कता बनाने को कहा गया है। नेपाल से लगे बिहार की सीमा पर भी विशेष नजर रखने को कहा गया है। प्रमुख सड़कों पर नाकेबंदी कर गाड़ियों की जांच करने का भी निर्देश है। दिल्ली और आसपास के स्टेशनों पर ट्रेनों से पार्सल से भेजे जाने वाले सामानों की बुकिंग पर अस्थायी तौर पर रोक लगा दी गई है। कंगना रनौत ने साउथ इंडियन स्टार्स को बॉलीवुड से बचने की दी नसीहत। बॉलीवुड एक्ट्रेस कंगना रनौत ने सोशल मीडिया पर अपने बेबाक बयानों को लेकर के अक्सर सुर्खियां बटोरी हैं। हाल ही में उन्होंने अपनी इंस्टा स्टोरी के जरिए बताया है कि क्यों साउथ के सुपरस्टार्स और साउथ की फिल्में इतनी पॉपुलर होती जा रही हैं। कंगना रनौत ने बताया कि साउथ की फिल्में बॉलीवुड पर भारी पड़ती हैं। बता दें कि बीते दिनों south Indian film Pushpa Ranveer Singh की फिल्म तिरासी को बीट कर गई। इसके पीछे कंगना ने कुछ वजह बताई है। पहली वजह, वो भारतीय संस्कृति से बहुत गहरी तरह से जुड़े होते हैं। दूसरी वजह, वो अपने परिवारों और रिश्तों को प्यार करते हैं। रनौत ने साउथ इंडियन स्टार्स को नसीहत देते हुए लिखा कि उन्हें बॉलीवुड को खुद को करप्ट नहीं करने देना चाहिए। टीम इंडिया की हार पर दीपक चहर हुए गमगीन। कल हुए वनडे सीरीज के आखिरी मुकाबले में भारतीय टीम चार रनों से हार गई। वो शून्य तीन से सीरीज हार गई। हालांकि जब दीपक चहर बल्लेबाजी कर रहे थे तो लग रहा था कि टीम इंडिया ये मुकाबले में जीत जाएगी। चहर ने चौंतीस गेंदों में पांच चौके और दो छक्के की मदद से चौवन रन की पारी खेली। उन्होंने जसप्रीत बुमराह के साथ आठवें विकेट के लिए पचपन रनों की साझेदारी की। दीपक की बल्लेबाजी देखकर एक पल के लिए सभी को लग रहा था कि टीम मुकाबला जीत जाएगी। दीपक चहर जब पवेलियन पर लौटे तब टीम इंडिया को ग्यारह रनों की जरूरत थी, लेकिन आउट होने के बाद टीम इंडिया सिर्फ पाँच रन ही जोड़ पाई और चार रनों से मुकाबला हार गई। इस हार का दर्द दीपक चहर के चेहरे पर साफ दिख रहा था। मैच के बाद वो भावुक नजर आए। इनकी तस्वीरें अभी सोशल मीडिया पर काफी तेजी से वायरल हो रही हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही अगर अभी तक आपने हमारे YouTube channel the India top को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें और अगर ये वीडियो हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं, पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर कर लें। धन्यवाद।